त्रिकुटा परवत से होते हुए अमरनात्रिकुटा परवत से होते हुए वह हमेशा मथुरा का दौरा करते हैं हरी के स्थान गोपाल जी के स्थान जाते हैं कि वहां देवी माता का दर्शन करना नंद महराज के दर्शन करना बल्राम जी के दर्शन करना स्मरन करना उन्हें उनकी प्रतिमाओं को कि यह करने के लिए वह मतुरा समय समय पर कभी कभी कुछ वर्षों में आते हैं तो इस बार समय इतना अच्छा रहा को कोई एक व्यक्ति हैं पत्रकार है वह जो साधूं का वीडियो बनाते हैं कि उन्होंने कि उनके दर्शन पाए और यह वीडियो है एक जगह यूट्यूब पर पत्रकार अब इतने साधूं को देखते हैं उन्हें कहां से समझ आएगा कि कौन से साधूगन परशुराम है कहां से अब बाकी अन्यसाध्यों नहीं कहा था मरकंट में कि अगर गुरुवर रमते राम जी साम समक्षा गए मतलब समझ जाना कि यह युक परिवर्तन का समय अब ज्यादा समय नहीं है गोर कल्यों आखरी चरण तो लग गया था उसके बाद transition period जिसे कहते हैं बीच का सत्यूग और कल्यूग अन्त होने के बाद कल्यूग अन्त होते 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 सत्यूग यह समय में अभी हम चल रहे हैं और अभी जो यह भोकमप और यह सब जो स्थिति आई जो शुरू हो गई है क्योंकि परशुराम जी सामने आ गए सब्त चिरन जीवियों में हैं परशुराम जी सर्वशेष्ट हनुमान जी के तरह सबी सर्वशेष्ट हैं महात्मन हैं भगवन हैं वही है जिनके आप दर्शन लेंगे जिनोंने रामयन काल देखा महाबारत का काल देखा स्वयम जगद साक्षी रहे हैं वह रामयन और महाबारत काल श्री राम चंद्र के साथ कई उनकी लिलाएं है पांडवों के साथ कर्ण के साथ श्री हरी माधव गोपाल जी के साथ बेश्म पितामया के साथ दुर्ण अचार्य के साथ मैं आगे अगर समझिए मैं वीडियो बना पाया तो मैं बिलकुल आपसे उन बातों का वर्णन आपसे करोगा अमरकंट उनका निवास थान है नर्मदा नदी का हर कोना उनका निवास थान है कहीं भी रह सकते हो नर्मदा नदी के किनार है क्योंकि वहीं आजपास उन्होंने परशु प्राप्त करने का उनकी साधना रही है महिंद्र गिरी परवत यानि महिंद्र गिरी गिरी यानि परवत महिंद्र परवत अमरकंट को ही कहते है तो अमरकंट उनका निवास थान है ब्रमण करते हैं रम ते राम इसलिए नाम है उनका क्योंकि रमण इस प्रकार करते हैं अन्य साधू गंड जो पीछे रहते हैं साधू गंड वह जो वनवासी है जो एसी कूलर के अंदर बैठे हुए है और बड़े-बड़े मंत्रियों के साथ वीडियो बना कर जो हाथ मिलाकर गले मिलाकर माला पेन के जो भाषण दे रहे ना प्रवचन दे रहे हो नहीं वो नही है तो यह जब इनके पीछे चलते हैं तो परशुराम जी की आदत है ऐसा व्रक्ष है सामने वन के अंदर कोई बड़ा व्रक्ष के पीछे चले जाएंगे और व्रक्ष के पीछे से फिर वो दूर में व्रक्ष है वहाँ दूर व्रक्ष के पीछे से निकलेंगे अब पीछे अन्य सादुगन जा रहे हैं यह रमन ते रहा में हैं रमन करने का इनका कोई ठिकाना कहीं यह नहीं कि कहीं आप यहां तो यहीं से सीधा वहां निकलेंग उनसे कहीं बाते हैं साल वर्ष निकल जाई थी नहीं बाते हैं कहने की तो बड़ी इच्छा होती है परशुरामजी अगर आप पूछे अभी भोजन क्या करते हैं पत्ते खाते हैं कंद मूल कंद मूल यानि कांदा नहीं प्याज नहीं तामसिक है वह नीम के पेड़ का जो वरक्ष का जो जड़ निकली हुई है बाहर धर्ती से तोड़ते हैं भुगोते हैं खाते हैं और जी तो ऐसी वरक्ष है मैं एक उधारान दे रहा हूँ फन्नस के वरक्ष का पत्ता खाली है जो साधू होते हैं उनका पहला नियम है जीव भापे पुर्णन नियंद्रण पहला नियम होता है जीव अब अन्य साधू गा नीनी को देखकर वग्यान प्राप्त किये हैं क्वार नियम होता है क्वार नियम होता है